Good morning class first. Open your English grammar book and open page number 53. बच्चा पेज नंबर 53 में कल हमने किया था डूइंग Words. डूइंग Words किस काम को कहते हैं? डूइंग Words मतलब होता है जब भी कोई भी व्यक्ति या एनिमल्स या थिंग्स कोई भी काम को करते हैं उसको क्या कहते हैं? डूइंग Words. अब हमको क्या कर किया था कल हमने यहाँ पे? Look at the picture, what are the people doing in the picture, underline the correct word. हम कोई पिक्चर देखनी थी, उसमें से हमको देखना था कि इस पिक्चर में क्या काम हो रहा है। तो जैसे हमने कल क्या किया था, इस पिक्चर में क्या कर रहा है ये, डाइव, रन और जंप। तो ये रन कर रही है तो हमने रन के नीचे अंडरलाइन किया था। फिर इसमें क्या हो गया इस पिक्चर में, इस पिक्चर में स्लिप हो गया यानी कि गिर गया, तो हमने स्लिप में अंडरलाइन किया था। ये गर्ल क्या कर रही है, गर्ल क्या काम कर रही है, जंप का हमने ऐसे अंडरलाइन किया था। इस पिक्चर में पुश कर रहे हैं, ये हमने ऐसे करके इसमें पिक्चर देख के देखा था कि कौन सा एक्शन वर्ब हो, हो रहा है, तो उसमें हमने क्या किया था, अंडरलाइन किया था। उसके बाद आगे देखते हैं, आपके नेक्स्ट पेज में है read the sentence and take note of word in a colour. हमने क्या किया था, ये वाला एक्सरसाइज भी हमने कर ली थी। हमने देखा था इसमें कौन सा डूइंग वर्क हो रहा है, मतलब क्या काम हो रहा है। तो हमने क्या था, birds fly in the sky, तो हमने फ्लाई के नीचे अंडरलाइन किया था क्योंकि चिड़िया क्या काम कर रही है, उड़ने का। डॉग्स बार्क इन स्ट्रीट, तो हमने बार्क में अंडरलाइन किया था क्योंकि कुत्ते क्या काम कर रहे हैं, भौंकने का, गली में वो भौंक रहे हैं। स्टार शाइन एट नाइट, तारे रात में चमकते हैं, तो हमने शाइन यानी कि चमकना, काम क्या हो रहा है, चमकने का। He drinks milk every day, तो हमने क्या किया था, ड्रिंक्स, काम क्या हो रहा है, पीने का, वह रोज़ दूध पीता है। गणेश प्लेज क्रिकेट, तो गणेश क्या काम कर रहा है, प्लेज मतलब खेलने का काम। और ship sail in the sky, sail, तो इस प्रकार से हमने इन पे अंडरलाइन किए थे। तो डूइंग वर्ड से वर्ड पर्सन, एनिमल्स और थिंग्स do, ये वाला देखिए, डूइंग Words उसे कहते हैं जो हमको बताते हैं कि इसमें जो इंसान होते हैं, एनिमल्स होते हैं और चीज़ क्या काम कर रही हैं, ठीक है। Now turn your page. आज हम करेंगे look at the picture and underline the doing words in the sentence below, one has been done for you. आपको पिक्चर देखनी है और उसकी सहायता से आपको लिखना है कि पिक्चर में काम क्या हो रहा है, डूइंग वर्क क्या हो रहे हैं, डूइंग Words इसमें हमारे पास क्या है। एक एग्जाम्पल इन्होंने दिया, the sun rise in the east, तो राइज के नीचे अंडरलाइन किया यानी कि क्या काम हो रहा है, सूरज उग रहा है पूरब से, तो काम क्या हो रहा है, उगने का। The boy swims every day, यानी कि लड़का रोज़ तैरता है, तो काम क्या कर रहा है, तैरने का, स्विम्स, तो स्विम्स के नीचे हम अंडरलाइन करेंगे।
We watch television in the evening. हम शाम को क्या देखते हैं? टेलीविज़न देखते हैं। तो काम क्या करते हैं? वॉच, देखने का काम करते हैं। I eat bread in the morning. मैंने सुबह मॉर्निंग में क्या खाया? ब्रेड। तो काम क्या किया उसने? ईट यानी कि खाने का काम किया। ट्री गिव अ शेड, पेड़ हमको क्या देती है? छाया। तो पेड़ हमको क्या काम करती है? देने का काम करती है, है तो गिव में हम अंडरलाइन करेंगे। Porter carry bags and suitcase. Porter के ले जाता है, कुली के ले जाता है, कैरी करके ले जाता है, उठा के ले जाता है बैग्स और सूटकेस हमारे, तो कैरी पे अंडरलाइन आएगा। फिर इसमें बी वाला है, look at the picture and fill in the blanks with doing words, choose from the box below one has been done for you. आपको बॉक्स में डूइंग Words दे रखे हैं, आपको पिक्चर्स की सहायता से देखने हैं कि इसमें क्या आएगा। या आपके नोटबुक में आप इस प्रकार से करोगे। यहाँ देखिए, ये देखिए, सबसे पहले आज आप आज की डेट डालोगे, डूइंग Words लिखोगे, फिर इसमें ए वाला करोगे, कौन सा वाला? ये वाला, ये वाला करोगे, ये वाला ऐसे करके करोगे आप। पहले बुक में भी आप फिल करोगे, उसके बाद कॉपी में करोगे। कॉपी में इस प्रकार से first the sun rise in the east, rise के नीचे अंडरलाइन, ठीक है। सेकंड वाला the boy swims every day, तो इसमें स्विम्स में underline. Third we watch television in the evening, तो वॉच में underline. Fourth I eat bread in the morning, तो ईट क्या हमारा डूइंग वर्ड है, तो ईट में underline. Porter carries bags and suitcase, तो कैरी में underline. Tree give us shade, तो गिव में अंडरलाइन करनी है आपको। अब बी वाला है look at the picture and fill in the blanks with doing words, choose from the below one has been done for you. ये कौन सा वाला है? ये वाला, ये वाला। यहाँ से आपको ये बॉक्स दे रखे हैं, फिर आपको पिक्चर दे रखे हैं, पिक्चर की सहायता से लिखना है। He rides the bicycle every day, वो क्या करता है? रोज़ साइकिल चलाता है। राइड्स मतलब सवा, सवारी करता है उस साइकिल की, ठीक है। फिर है Ahmed and Ganesh table tennis in the evening, क्या काम कर रहे हैं? वो खेलने का काम कर रहे हैं, तो आएगा प्ले, यानी कि डूइंग वर्क क्या है? प्ले आएगा इसमें। फिर टर्न your page, फिर देखिए the moon at night, तो मून क्या करता है? इसमें से क्या लिखेंगे हम यहाँ से? The moon shine, the moon shine at night, यहाँ पे साइन आएगा। जिम ऑलवेज क्या था? जिम ऑलवेज क्या करता है? जिम, हम्म, इसमें देखेंगे जिम ऑलवेज वियर, वियर मतलब होता है पहनना, वियर, यहाँ पे वियर आएगा। Gopi eats chapatis and Mary and Usha go to school together, तो ये भी आपके कॉपी में लिख रखे हैं, यहाँ से देखेंगे आप, यहाँ से पहले क्या करेंगे, यहाँ से सारे बॉक्स में लिख देंगे। अब देखो पहले वाला है he rides bicycle every day वो क्या करता है? रोज़ साइकिल की सवारी करता है राइड्स। दूसरे में था Ahmed and Ganesh play table tennis in the evening. वो दोनों क्या करते हैं? खेलते हैं टेबल टेनिस रोज़ शाम को। थर्ड वाला है the moon shine at night. Moon कहाँ चमकता है? रात में चमकता है चाँद। फोर्थ वाला है Jim always wear T shirt. जो जिम है वो हमेशा क्या पहनता है? टी शर्ट पहनता है। फिफ्थ वाला गोपी ईट्स चपातीज। गोपी क्या खाता है? चपातीज खाता है, रोटी खाता है। सिक्स्थ वाला है Mary and Usha go to school together. तो आपने इस बॉक्स से यहाँ लिखना है, आप बुक में भी फिल करेंगे और उसके बाद अपनी कॉपी में भी इसी प्रकार से करेंगे।